तो स्वागत है आपका एक बार फिर से। तो आज हमारे पास एक और बुक है और आज हम इसे रिव्यू करेंगे और देखेंगे कि इस बुक में क्या कुछ दिया हुआ है। तो इस तरह की एक जो बुक मैं पहले भी आपके लिए रिव्यू कर चुका हूँ जिसका नाम था चिकित्सा गाइड। तो उसमें मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई थी, आपको डिटेल मैंने उसके बारे में बताया था। तो उसी की तरह सेम हमारी ये वाली बुक भी यहाँ पे होने वाली है। तो इसमें भी हम अलग अलग तरह की डिजीज़ के बारे में पढ़ेंगे, उनका डायग्नोसिस किस तरीके से किया जाता है और साथ में मेडिकेशन किस तरीके से दिया जाता है, तो उन सभी चीज़ों के बारे में इस बुक में दिया हुआ है। और ये क्या है, जनरल मेडिसिन प्रैक्टिस के लिए। तो इसमें हम किसी सर्जरी के बारे में नहीं पढ़ेंगे, जो जनरल जो मेडिकेशन रहता है, अगर कोई बीमारी हो जाती है तो उसमें दवाइयाँ किस तरीके से दी जाती हैं, तो उन सभी बीमारियों के बारे में हम इसमें पढ़ने वाले हैं। और साथ में हम इसमें छोटा सा कंपैरिजन भी देखेंगे कि चिकित्सा गाइड अच्छी बुक है या ये वाली अच्छी बुक है, तो इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। लेकिन चलते हैं पहले बुक की तरफ और देखते हैं इसमें क्या कुछ दिया हुआ है। तो ये इस बुक का फ्रंट है और यहाँ पे लिखा हुआ है general practice guide, ठीक है, तो इसका नाम है बुक का। और इसमें हम पढ़ने वाले हैं जो एलोपैथिक जो मेडिसिन होती हैं तो उनसे किस तरीके से ट्रीटमेंट किया जाता है, और जो डिजीज होती हैं तो किस तरीके से डायग्नोसिस किया जाता है डिजीज को, और फिर जो एलोपैथी ट्रीटमेंट दिया जाता है। और ये बुक उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छी है जो शुरुआत करना चाहते हैं, मेडिकल प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छी बुक है। इसको रिटर्न किया है डॉक्टर अमितेश कुमार ने और इसके बारे में और चीज़ें जानेंगे हम। तो ये इसका फ्रंट है और ये इसका हम बैक साइड देख लेते हैं। और ये जो बुक है वो पब्लिश की गई है हिंदू चिकित्सा एवं तकनीकी महाविद्यालय के द्वारा, जो क्या एक जाना माना संस्थान है। और ये बुक कोई ऐसी बुक नहीं, ऐसी वैसी बुक नहीं है, कोई रोड साइड बुक नहीं है कि बस ऐसे ही इसमें चीज़ें दी हुई हैं। ये काफ़ी अच्छी बुक है और इसमें काफ़ी जो है प्रोफेशनल तरीके से जो है इसमें ट्रीटमेंट के बारे में बताया गया है। और हिंदू चिकित्सा एवं तकनीकी महाविद्यालय आप अच्छे तरीके से इस नाम से परिचित होंगे, तो बहुत ही अच्छा एक संस्थान है। तो चलिए देखते हैं इस बुक में क्या कुछ है। और ये काफ़ी अच्छी बुक है, काफ़ी प्रोफेशनल बुक है और जो ट्रीटमेंट दिए हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल तरीके से दिए गए हैं। तो देखते हैं हम कि ये चिकित्सा गाइड के कंपेयर में ये बुक कैसी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस बुक में क्या दिया है। तो सबसे पहले जैसे इसे ओपन करते हैं तो शुरुआत में कुछ कोट्स और थॉट्स इसमें दिए हुए हैं, ठीक है, और इन्हें आप पढ़ लेना। और इसके बाद हम चलते हैं इसके कंटेंट की तरफ। तो कंटेंट की अगर हम बात करें तो काफ़ी सारी डिजीज़ के बारे में इसमें बताया गया है। और यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि हिंदी में और इंग्लिश में दोनों तरीके से ट्रीटमेंट दिया है, लेकिन कुछ इसमें जो ट्रीटमेंट है वो इसमें प्रॉपर इंग्लिश में दिए हुए हैं, यानी कुछ जो बीमारियाँ हैं वो प्रॉपर इंग्लिश में उनका ट्रीटमेंट दिया गया है और ज़्यादातर जो बीमारियाँ हैं उनका हिंदी में भी इसमें दिया हुआ है। तो दोनों तरह से क्या इसमें ट्रीटमेंट दिया हुआ है। और जो हमारी चिकित्सा गाइड थी तो उसमें क्या एक ही लैंग्वेज में हिंदी में केवल ट्रीटमेंट दिया गया था और साथ में क्या कुछ वर्ड वगैरह ऐसे होते हैं तो उनको ऐड करके थोड़ा थोड़ा उसमें इंग्लिश में दिया हुआ था। तो यहाँ पे भी प्रॉपर हिंदी में ही है, लेकिन कुछ जो बीमारियाँ उनको प्रॉपर जो है इंग्लिश में बताया गया है, तो उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारी डिजीज़ है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं मिस कर रहा हूँ और वो है हमारी कि जैसे चिकित्सा गाइड में क्या है कैटेगराइज किया गया था डिजीज़ को कि जैसे आपके पेट से रिलेटेड बीमारियाँ हैं तो वो क्या है स्टमक डिजीज़ उसमें अलग थी, तो उसमें सारी जो पेट से रिलेटेड थी और अगर जो मुंह से रिलेटेड है, ठीक है, जो बकल कैविटी होती है उससे रिलेटेड कोई बीमारी है तो उनके लिए अलग कैटेगरी दी गई थी। इस तरीके से क्या है वहाँ पे अलग अलग कैटेगरी दी गई थी, तो जो बीमारियाँ हैं उनको ढूंढने में काफ़ी आसानी रहती थी। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कोई कैटेगरी नहीं दी गई है, जो भी बीमारियाँ एक लाइन से जो है यहाँ पे दे दी गई है, तो ढूंढने में थोड़ी सी आपको दिक्कत आ सकती है। तो ये इसका कंटेंट हो गया। और यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि और यहाँ पे एक और पेज को हम पलटते हैं और देखते हैं कितनी इसमें लगभग बीमारियाँ दी हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारी हैं। इसके अलावा मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि जो 126 है, तो यहाँ पे जो 126 जो डिजीज़ है उनके बारे में यहाँ पे बताया गया है। और इसके बाद जो भी चीज़ें हैं वो क्या है हमारी एडिशनल नॉलेज के लिए, जैसे कि मेडिकल शॉर्ट्स फॉर्म्स, ठीक है। इसके अलावा और रोड साइड जो इमरजेंसी रहती है कि अगर रोड साइड में कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो वहाँ पे जो है क्या क्या मेडिकेशन दे सकते हैं। इसके अलावा जो डॉक्टर्स के बैग होते हैं तो उसमें क्या क्या चीज़ें उन्हें रखनी चाहिए। और साथ में प्राइमरी जो केयर प्रैक्टिस, इसके अलावा द फैमिली कंसल्टिंग जो स्किल्स रहती हैं, तो ये क्या है एडिशनल नॉलेज के लिए इसमें इंफॉर्मेशन दी हुई है। और इसमें जो बीमारियाँ हैं और उनका जो ट्रीटमेंट है वो यहाँ पे 126 तरह की बीमारियों का ट्रीटमेंट यहाँ पे दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे कैटेगराइज नहीं किया गया है, इसलिए आपको क्या ढूंढने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो चलिए देखते हैं इसमें किस तरीके से ट्रीटमेंट दिया हुआ है। तो इसे और हम आगे जाते हैं तो यहाँ पे क्या है लगभग 144 तरह का यहाँ पे जो है कंटेंट यहाँ पे दिया हुआ है। तो अब देखते हैं यहाँ पे एक अपनी पहली डिजीज़ देखते हैं, तो उसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो ये हमारा लिवर एब्सेस, तो ये हमारा बिल्कुल जो चिकित्सा गाइड थी उसी की तरह यहाँ पे दिया हुआ है। तो कुछ चीज़ें यहाँ पे जैसे इंग्लिश में भी उसका नाम दिया रहता है डिजीज़ का, हिंदी में भी दिया रहता है, तो इससे क्या है थोड़ी सी आसानी रहती है। इसके बारे में थोड़ी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दी है क्या होता है लिवर एब्सेस, ठीक है। और इसके अलावा इसके संकेत और इसके लक्षण और इसके खतरे के बारे में भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो लिवर एब्सेस के क्या खतरे हो सकते हैं उसके बारे में भी यहाँ पे बताया हुआ है। और इसके अलावा इसके डायग्नोसिस के बारे में भी दिया कि किस तरीके से इसका डायग्नोसिस करना है, पता कैसे लगाना है कि आपको लिवर एब्सेस है या नहीं है। इसके अलावा इसका जो ट्रीटमेंट दिया है ये सबसे बेस्ट चीज़ लगी मुझे। इस बुक को मैं काफ़ी टाइम से मैं इसे फॉलो कर रहा हूँ और मैंने इसमें से काफ़ी सारे ट्रीटमेंट सीखे भी हैं। तो इसमें जो ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल दिया है ना ये काफ़ी बेहतरीन तरीके से दिया है और ये मुझे जो चिकित्सा गाइड है उसके कंपेयर में बहुत अच्छा लगा। हालांकि चिकित्सा गाइड के अपने अलग फ़ायदे हैं, उसमें जो बीमारियां हैं उसमें कैटेगराइज करके दी गई हैं, लेकिन उसमें जो ट्रीटमेंट का प्रोसीजर था वो ज़्यादा अच्छा नहीं दिया था, तो काफ़ी सारे लोगों को उसमें प्रॉब्लम आई थी और लोग मुझे बोलते भी थे कि किस तरीके से इसे फॉलो करना है, तो वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था। लेकिन यहाँ पे जो ट्रीटमेंट का प्रोटोकॉल है वो काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। तो चलिए इसके बारे में देखते हैं कि किस तरीके से ट्रीटमेंट को फॉलो करना है। तो यहाँ पे कोई भी बीमारी दी रहती है तो पहले उसके बारे में इन्फॉर्मेशन दी रहती है, उसके संकेत और लक्षण, इसके अलावा उसके क्या खतरे हो सकते हैं, इसके अलावा उसका डायग्नोसिस कैसे करना है, फिर आपका ट्रीटमेंट दिया रहता है। तो ट्रीटमेंट में सबसे पहले आपको डाइट जो है नॉर्मल रखनी है, बिल्कुल सिंपल चीज़ है। इसके अलावा इसमें जो भी चीज़ें दी गई हैं सभी ट्रीटमेंट को फॉलो करना है, आपको कुछ भी इसमें से मिस नहीं करना है। और डाइट तो नॉर्मल आपको रखनी है, साथ में जो इसमें एक टैबलेट है, जैसे यहाँ पे ये शॉर्ट फॉर्म दिए हैं तो लास्ट में जाके क्या एक अलग से इसमें दिया रहा है कि जो शॉर्ट फॉर्म इसमें दी गई है ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल में, तो उनकी फुल फॉर्म क्या होती है। तो टी ए भी लिखा है मतलब टैबलेट, तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन 500 हंड्रेड एम जी आपको आ, किस तरीके से लेनी है, तो यहाँ पे ये चीज़ सबसे बेस्ट लगी मुझे। तो एक आपको सुबह लेनी है और दोपहर में आपको नहीं लेनी है, और एक आपको शाम को लेनी है। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है कि आपको जो है दवाइयों को किस तरीके से फॉलो करना है। साथ में एक और टैबलेट हमें लेनी है मेट्रोनिडाजोल, और ये हमें फोर हंड्रेड एम जी लेनी है। और इसके साथ हमें कैप्सूल ओमेप्रेजोल ट्वेंटी एम जी सुबह लेना है, दोपहर में नहीं लेना है और शाम को लेना है। और ये हमें खाने के आधे घंटे बाद लेना है। इसके अलावा क्या है, आपको टैबलेट लेनी है ट्रेमाडोल जो फिफ्टी एम जी है। अगर पेन होता है, अगर आपके पेट में क्या है, अगर आपको दर्द महसूस होता है लिवर एब्सेस की वजह से, तब आपको क्या है, एक सुबह लेनी है, एक दोपहर में लेनी है और एक शाम को लेनी है। इस तरीके से इसमें क्या है टैबलेट वगैरह दी हुई है और जो प्रोसीजर है वो काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ सिंपली जो एक्सप्लेन किया गया है ताकि जो है लेने में कोई दिक्कत ना आए। इसके अलावा अगर टॉक्सिसिटी जनरेट होती है, अगर हम क्या डायग्नोसिस करेंगे और अगर लगेगा हमें पता चलेगा कि अगर टॉक्सिक है, ठीक है, इसकी वजह से टॉक्सिसिटी हो रही है, तब क्या है हम जो इंजेक्शन सिप्रोफ्लॉक्सासिन हंड्रेड एम एल और एक बैग हम दे सकते हैं। इसके अलावा इंजेक्शन मेट्रोनिडाजोल तो एक जो है दे सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे जो ट्रीटमेंट का जो प्रोटोकॉल है वो यहाँ पे दिया गया है, तो काफ़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गया है और ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। इसके अलावा काफ़ी सारी इसमें बीमारियाँ हैं, कुछ बीमारियाँ यहाँ पे प्रॉपर इंग्लिश में दी हैं, तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे, तो जब आप कंटेंट देखोगे इसका पूरा शुरुआत में, तो वहाँ पे क्या है, जिन बीमारियों के आगे जो है हिंदी में लिखा हुआ है तो उनका हिंदी में ट्रीटमेंट दिया हुआ है, और जिन बीमारियों के आगे हिंदी में नहीं लिखा हुआ है ब्रैकेट में, तो उनका जो ट्रीटमेंट है वो इंग्लिश में दिया हुआ है। तो इस तरीके से यहाँ पे कुछ जो ट्रीटमेंट है वो प्रॉपर इंग्लिश में दिए हैं। ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल आपको सिंपली ऐसे ही फॉलो करने हैं जैसे इसमें दिया हुआ है। तो काफ़ी सारी इसमें डिजीज है, लेकिन यहाँ मैं देख पा रहा हूँ कि इसमें क्या काफ़ी जो एडवांस टाइप की जो डिजीज रहती है उनका ट्रीटमेंट यहाँ पे दिया हुआ है। और इसमें जो छोटी मोटी जैसे बीमारियाँ रहती हैं, जैसे सिर दर्द हुआ है ना, और हल्का फुल्का कोई बुखार हुआ, तो उन ट्रीटमेंट के बारे में थोड़ा सा इसमें कम दिया गया है जो छोटी मोटी बीमारियाँ होती हैं। लेकिन इसमें जो एडवांस बीमारियाँ हैं अच्छी खासी, उनके बारे में यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से डिटेल दी हुई है। उनका जो ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल है वो भी बताया है, डायग्नोसिस कैसे करना है, इसके लक्षण क्या होते हैं, तो उन सभी के बारे में काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे दिया हुआ है। तो काफ़ी अच्छी लगी ये बुक। हालांकि ये मुझे चिकित्सा गाइड के कंपेयर में ज़्यादा अच्छी लगी। चिकित्सा गाइड में भी अपना अलग ही सिस्टम है पूरा का पूरा, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये जो बुक है ये मुझे काफ़ी प्रोफेशनल लगी, क्योंकि हिंदू चिकित्सा जो महा तकनीकी महाविद्यालय उससे रिलेटेड है ये बुक। और जो शुरुआती जो डॉक्टर एम बी बी एस वगैरह जो करते हैं और शुरुआत में जो मेडिसिन जो प्रैक्टिस करते हैं, तो उनके लिए काफ़ी अच्छी बुक है। और फार्मेसी स्टूडेंट होते हैं तो उनके लिए भी ये काफ़ी अच्छी होने वाली है, क्योंकि इसमें से देख के वो जो है ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल को जो है सीख सकते हैं, किस तरीके से ट्रीटमेंट दिया जाता है। और जितनी दवाइयों के बारे में भी आप पढ़ते हो हर सेमेस्टर में जो मेडिसिनल केमिस्ट्री है, तो उन सभी दवाइयों के बारे में यहाँ पे जो आप सीख सकते हो कि दवाइयाँ दी कैसे जाती हैं। बाकी आप डायग्नोसिस वगैरह करना, अगर घर में आपको कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम हो जाती है किसी फैमिली मेम्बर को, तो सेम टू सेम इसमें से आप देख के आप उन्हें छोटा मोटा ट्रीटमेंट दे सकते हैं।
तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि अगर बाई चांस आप किसी को कोई प्रॉब्लम होती है तो आप जो इसमें से ट्रीटमेंट दे सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर फिर भी कोई ज़्यादा प्रॉब्लम आती है तो फिर आप प्रॉपर डायग्नोसिस के बाद ही जो है ट्रीटमेंट इसमें से फॉलो कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी बुक है। शुरुआत के लिए जो मेडिसिनल प्रैक्टिस रहती है तो उसमें क्या है, काफ़ी अच्छे तरीके से ये बुक हेल्प कर सकती है। फार्मेसी स्टूडेंट, नर्सिंग स्टूडेंट और एमबीबीएस स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छी बुक है इसके अलावा इसमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी काफ़ी ज़्यादा दी हुई है, जैसे रोड साइड इमरजेंसी होती है तो उसमें हमें क्या करना चाहिए। इसके अलावा जो एल्डर हमारे पेशेंट होते थे उनकी किस तरीके से जो है केयर करनी चाहिए। तो काफ़ी सारी इसमें एडिशनल नॉलेज दी हुई है। तो ये काफ़ी अच्छी बुक है और ये थोड़ी प्रोफेशनल लगती है मुझे चिकित्सा गाइड के कंपेयर में, क्योंकि जो चिकित्सा गाइड में जो कंटेंट दिया है वो है तो काफ़ी अच्छा, लेकिन जो प्रोसीजर है ट्रीटमेंट का वो मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा है। उसमें ब्रांड नेम वगैरह ज़्यादा यूज किए गए हैं दवाइयों के, लेकिन इसमें क्या है जो जेनरिक हमारी जो दवाइयाँ रहती हैं उनके नेम यूज किए गए हैं और ये आसानी से कहीं पर भी मिल जाती हैं और सस्ती दवाइयाँ रहती हैं। तो इस तरीके से आप इस बुक को देख सकते हो, आप इसे फॉलो कर सकते हो। और इसे अगर आपको परचेज वगैरह करना है तो अमेजन पे अवेलेबल है, तो मैं आपको लिंक दे दूंगा और आप इसे जाके चेक कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक दी हुई है। साथ में अगर आप इसकी पीडीएफ जो है डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल हो जाएगी, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो आप वहाँ जाके जो है इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हो, ठीक है। तो वैसे इसका जो रेट है लगभग हमारा पाँच सौ साढ़े पाँच सौ आपको पड़ेगा जब आप इसे परचेज करोगे विद डिलीवरी चार्जेस। और इसके अलावा अगर आप इसे जो है ख़रीदना नहीं चाहते, आप इसे हार्ड कॉपी इसकी नहीं लेना चाहते हो, आप जस्ट क्या है नॉलेज के लिए आप इसे लेना चाहते हो तो आप जो पीडीएफ इसकी डाउनलोड कर सकते हो। इसकी जो ई बुक है वो क्या है मेरे वेबसाइट पे अवेलेबल है, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहाँ जाके जो है इसे ले सकते हैं। तो ये था आज का हमारा रिव्यू। I hope आपको ये बुक अच्छी लगी होगी और आप जो अपने हिसाब से रिकमेंडेशन के हिसाब से आप इसे यूज कर सकते हैं। हालांकि मैं ये नहीं बोल रहा आपको कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है, लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट भी होते हैं जिन्हें एडिशनल जो इन्फॉर्मेशन, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन उन्हें मिलती है तो वो उसे लेना चाहते हैं और वो कुछ सीखना चाहते हैं। जो आप जो डेली आपकी जो दिनचर्या है जो आप पढ़ते लिखते हो, तो उसके अलावा अगर वो कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ नया देखना चाहते हैं, तो ये बुक उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। और कई बार क्या है, छोटी मोटी बीमारियां हो जाती हैं आपके घर में, परिवार में, तो ऐसा होता है कि वो आपसे उम्मीद करते हैं कि आप जो है मेडिकल फील्ड में हो तो आप शायद उन्हें ट्रीटमेंट दे सकते हो, तो इस बुक की हेल्प से आप ये काम भी कर सकते हो। तो ये था आज का हमारा रिव्यू। I hope आपको ये बुक अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.